तो कंसंट्रेशन सेल्स क्या होते हैं? ऐसे सेल्स होते हैं जो सेम इलेक्ट्रोड के बने होते हैं। तो अंतर क्या होता है? अंतर होता है कंसंट्रेशन ऑफ आयंस का, ठीक है। तो जैसे अगर हम बात करें, अगर हाइड्रोजन का हमारे पास कंसंट्रेशन सेल है तो उसको हम किस प्रकार से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये हमारे पास क्या होगा, यानी कि हम ऑक्सीडेशन हाफ सेल को रिप्रेजेंट करेंगे, यानी कि H two, one vertical line, H positive, और ये सी वन इसकी जो है कंसंट्रेशन है, टू वर्टिकल लाइन। फिर हम जो है रिडक्शन हाफ सेल को रिप्रेजेंट करेंगे, यहाँ पर H पॉजिटिव, कंसंट्रेशन यहाँ पर क्या होगी, अलग होगी, यानी कि C two, one vertical line and H two. तो इस प्रकार से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं हाइड्रोजन कंसंट्रेशन सेल को। अगर जिंक कंसंट्रेशन सेल को अगर हमने रिप्रेजेंट करना तो किस प्रकार से रिप्रेजेंट करेंगे, देखिएगा जिंक कंसंट्रेशन सेल को रिप्रेजेंट करने के लिए सबसे पहले हम बात करेंगे ऑक्सीडेशन हाफ सेल को रिप्रेजेंट करेंगे, फिर उसके बाद जो है रिडक्शन हाफ सेल को रिप्रेजेंट करेंगे। तो ऑक्सीडेशन हाफ सेल को किस प्रकार से रिप्रेजेंट करोगे, जिंक, ठीक है, यहाँ पर क्या आएगा जिंक आयन, यहाँ पर क्या होगी जिंक आयन की यहाँ पर जो कंसंट्रेशन है वो सी वन है, दो वर्टिकल लाइन सॉल्ट ब्रिज के लिए। फिर हम जो है रिडक्शन हाफ सेल को रिप्रेजेंट करेंगे तो यहाँ पर जिंक, जिंक आयन्स कंसंट्रेशन क्या होगी, यहाँ पर अलग होगी, यानी कि C two, one vertical line and zinc. इस प्रकार से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं जो हमारे पास जो है जिंक कंसंट्रेशन जो सेल है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास जो कंसंट्रेशन जो सेल है उसमें क्या खास बात होती है कि जो इलेक्ट्रोड होती हैं वो सेम मटेरियल की बनी होती हैं, सेम टाइप की होती हैं, और जो आयंस की जो कंसंट्रेशन है वो अलग होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, कंसंट्रेशन सेल। तो यहाँ पर हम जो है इसके ऊपर जो है अप्लाई कर सकते हैं नर्न्स्ट इक्वेशन। तो नर्न्स्ट इक्वेशन क्या थी वो जरा याद कीजिएगा। नर्न्स्ट इक्वेशन थी हमारे पास जो ईएमएफ होता है सेल का वो किसके बराबर होता है, standard EMF of the cell minus zero point zero five nine one upon N log base ten, ठीक है। यहाँ पर क्या था, रिएक्शन कोएफिशिएंट के, ठीक है। इस प्रकार से हमने रिप्रेजेंट किया था किसको, नर्न्स्ट इक्वेशन को। अब हमने अप्लाई करना है कंसंट्रेशन सेल के ऊपर। तो यहाँ पर देखिए कंसंट्रेशन सेल के ऊपर किस प्रकार से हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो इस केस में हमने जो है क्या चाहिए, एक तो चाहिए यहाँ पर क्या, standard EMF of the cell. तो यहाँ पर standard EMF of the cell किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर। क्यों होगा, क्योंकि ये सेम टाइप की जो है इलेक्ट्रोड है, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्टैंडर्ड कंडीशन के अंदर आप निकालोगे इसका standard EMF of the cell वो भी क्या होगा, यानी कि सेम होगा। और यहाँ पर जो स्टैंडर्ड ईएमएफ हम निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं, हमारे पास क्या फॉर्मूला था, वो था हमारे पास यानी कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ कैथोड, ठीक है, minus standard standard electrode potential of the cathode minus standard electrode potential of the anode.
ठीक है, जो कि यहाँ पर क्या है, सेम है, ठीक है। मान लेते हैं यहाँ पर ये भी एक्स है, ये भी एक्स है, तो इसी के बराबर होगा जीरो के बराबर होगा। तो E naught cell is equal to zero. N की वैल्यू भी निकाल सकते हो आप, तो एन की जो वैल्यू होगी वो यहाँ से आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो एन की वैल्यू भी यहाँ पर आप निकाल सकते हो। अगर जिंक के केस की बात करें हम, जिंक के अंदर, तो एन की वैल्यू कितनी होती है, टू। <coughs> फिर हम निकाल सकते हैं यहाँ पर जो क्या है उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, तो उसकी वैल्यू यहाँ पर पुट कर सकते हैं। वो कैसे आप निकाल सकते हो, अगर हम जिंक कंसंट्रेशन सेल की बात करें तो आप कैसे निकाल सकते हो, जरा देखिए। इसके अंदर जो रिएक्शन हमारे पास होगी, एनोड के ऊपर क्या रिएक्शन होगी, ठीक है, एनोड के ऊपर क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। तो यहाँ पर क्या होगा, जिंक जो है जिंक आयन के अंदर चेंज होता है दो इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद। कैथोड के ऊपर क्या होता है, कैथोड के ऊपर होता है कि जिंक आयन जो है उन्हीं दो इलेक्ट्रॉन को जो है गेन करता है और किसके अंदर चेंज हो जाता है, जिंक के अंदर चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर क्या देखना है आपने कि एनोड के ऊपर जो जिंक ये आयन है इसकी कंसंट्रेशन यहाँ पर अलग है, यानी कि इसको हमने मान लिया सी वन, ठीक है। और यहाँ पर जो जिंक आयन है उसकी जो कंसंट्रेशन है वो क्या है, अलग है, उसको हमने मान लिया सी टू, ठीक है। तो यहाँ पर ओवरऑल जो रिएक्शन होगी, ओवरऑल जो रिएक्शन वो क्या होगी, देखिएगा इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन जो है कैंसिल हो जाएंगे, जिंक से जिंक कैंसिल हो जाएगा, लेकिन ये जो जिंक आयन है वो कैंसिल नहीं होंगे क्योंकि इनकी कंसंट्रेशन अलग है। तो यहाँ पर क्या होगा, जिंक आयंस जिसकी कंसंट्रेशन क्या है सी टू, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, जिंक आयंस जिसकी कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन क्या है सी वन है। तो यहाँ पर जो रिएक्शन कोफिशिएंट, कोफिशिएंट हम निकालते कैसे निकालते हैं, यानी कि कंसंट्रेशन ऑफ द प्रोडक्ट और by concentration of the reactant. तो यहाँ पर यानी कि जिंक आयन की कंसंट्रेशन जो क्या थी सी वन, ठीक है, अपॉन जिंक आयन की कंसंट्रेशन जो कितनी थी सी टू, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, क्या की वैल्यू क्या होगी सी वन अपॉन में सी टू। तो यह हम जो है अप्लाई कर सकते हैं नेक्स्ट इक्वेशन के अंदर। तो यहाँ पर EMF of the cell is equal to, यहाँ पर जो standard EMF of the cell वो क्या है, जीरो है, माइनस ये यहाँ पर क्या होगा zero point zero five nine one, N की वैल्यू यहाँ पर कितनी थी टू, ठीक है। तो यहाँ पर लॉगरिथम क्या होगा, यहाँ पर बेस टेन के केस में अगर हम बात करें तो क्या की वैल्यू कितनी है C one upon C two. यहाँ पर जो ईएमएफ है सेल का वो आप कैसे निकाल सकते हो, तो किसके बराबर होगा minus zero point zero five nine one upon two log C one upon C two, ठीक है। या फिर आप इसको पॉजिटिव करना चाहते हो तो इस प्रकार से कर सकते हो, इसको कंसंट्रेशन को आप चेंज कर दो, इसको ऊपर ले जाओ, इसको नीचे। तो यहाँ पर ये ई सेल किसके बराबर होगा, यानी कि एम ऑफ द सेल किसके बराबर होगा zero point zero five nine one upon two log C two upon C one.
ये हमारे पास है नर्न्स्ट इक्वेशन किसके केस में, कंसंट्रेशन सेल के केस में। एक बात और आपको ध्यान रखनी है इसके अंदर, इस तरह के जो सेल होते हैं ऑक्सीडेशन कहाँ पर होता है, उस इलेक्ट्रोड के ऊपर जिसकी जो कंसंट्रेशन होती है कम, ठीक है, और वो किसकी तरह काम करता है, एनोड की तरह काम करता है और नेगेटिव पोल होगा। और रिडक्शन कहाँ पर होती है, उस इलेक्ट्रोड के ऊपर जिसकी हायर कंसंट्रेशन होती है, ठीक है, और वो किसकी तरह काम करता है, कैथोड की तरह, और पॉजिटिव पोल होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम जो है नर्न्स्ट इक्वेशन अप्लाई कर सकते हैं कंसंट्रेशन सेल में। कंसंट्रेशन सेल को आप रिप्रेजेंट कैसे कर सकते हो, रिप्रेजेंटेशन आप किस प्रकार से कर सकते हो, ये हमारे पास जो है दो बीकर इस प्रकार से होंगे। तो यहाँ पर अगर हमने जिंक कंसंट्रेशन सेल को अगर रिप्रेजेंट करना है तो यहाँ पर क्या होगा, हमारे पास ये जिंक की रोड होगी जिसको हम जो है डिप करेंगे उसके सॉल्यूशन के अंदर, ठीक है, जिंक सल्फेट सॉल्यूशन। तो यहाँ पर भी क्या होगा, जिंक की जो है रोड होगी, इसको भी हम जो है किसके अंदर डिप करेंगे, जिंक सल्फेट के अंदर। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, इसकी कंसंट्रेशन जो है अलग होगी, इसको हमने मान लिया सी वन और इसकी कंसंट्रेशन अलग होगी जिसको मान लिया हमने सी टू, ठीक है। और जो इलेक्ट्रोड होती है उसको हम जो है किसके साथ कनेक्ट करते हैं, यानी कि एक वोल्ट मीटर लगाते हुए इस प्रकार से कनेक्ट करते हैं, और यहाँ पर हम क्या लगाते हैं, सॉल्ट ब्रिज, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है इसको रिप्रेजेंट किया जाता है किसी भी कंसंट्रेशन सेल को। तो ये तरीका होता है क्योंकि कंसंट्रेशन सेल के अंदर जो इलेक्ट्रोड होती है वो सेम होती है, लेकिन जो आयन की जो कंसंट्रेशन होती है वो अलग होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, कंसंट्रेशन सेल।